बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, अब करना क्या है कि पहला पहला जो है वो एक स्टार्टअप प्रोजेक्ट होगा। किस तरीके से करना है, पहला काम ये करें, अगर कोई पुराना प्रोजेक्ट खुला हुआ है तो यहाँ से क्या करें, आप आकर इसको क्लोज प्रोजेक्ट कर दें। पहला काम ये, ठीक है। फर्स्ट टाइम आपने यहाँ पे करना है स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट। अगर पुराना कोई मौजूद है तो आप इसको यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करें। अभी क्योंकि बिल्कुल बेसिक है और पहली एक्टिविटी पहला लेक्चर होगा तो याद रखिएगा इसको आप करेंगे अभी एम्प्टी एक्टिविटी। एम्प्टी एक्टिविटी से मुराद ये है कि वही जो पहले आप एच टी एम एल वगैरह में पढ़ते हुए आ रहे थे कि ब्लैंक पेज, तो वो कहलाता है। यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करें। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट का नाम आएगा। Let's suppose कि मैंने यहाँ पे नाम दे दिया फंक्शन मिसाल के तौर पे, ठीक है। और अब जो भी आप काम करेंगे वो पैकेज में आपको यहाँ मिल जाएगा। ख्याल है आप पैकेजिंग को चेंज नहीं कीजिएगा। ये लोकेशन मिल रही है कि कहाँ जाके सेव होगा ये, आप कहीं और भी इसको सेव कर सकते हैं। लैंग्वेज सपोज चेक कर लें, कॉटलाइन यूज़ करनी है जावा, तो अभी हम जावा यूज़ करेंगे। और कौन से डिवाइस पे काम करना है, तो ये आपके पास वो रेशियो आ रहा है कि आपका आपका जो जो है आपकी जो एप्लीकेशन होगी वो कौन से डिवाइस के लिए कंपेटेबल है। तो मैंने कहा फाइव पॉइंट ज़ीरो अभी फॉर एग्जाम्पल हम फिलहाल इस्तेमाल करते हैं ताकि ये पुराने डिवाइसेस पे भी चल सकती हैं। आप यहाँ से फिनिश पे क्लिक करें और थोड़ा सा इंतजार करें। अच्छा, आप देखें ये आपके पास एक मेन इंटरफेस आ गया जहाँ पे आपके पास ये सारी चीज़ें आ रही हैं। ये ऐप, मैनिफेस्ट, जावा, इसको अलग अलग करके हम देखेंगे तफसील से। फिलहाल क्योंकि अभी बिल्कुल पहला है तो मैं इसको अभी फिलहाल नीचे कर देता हूँ। देखिए जब तक कि ये सारे ग्रेडल चीज़ें बिल्ड ना हो जाएं उस तक उस वक्त तक प्रोजेक्ट को पे काम नहीं कीजिएगा। देखें ये प्रॉपरली रन हो चुका है। अब आए तो फ्रंट एंड आपका एक्स एम एल, बैक and आपका जावा, और एक्स एम एल के अंदर भी आपको दो हिस्से मिलते हैं, एक मिलता है डिज़ाइन मोड, एक मिलता है टेक्स्ट मोड। आप दोनों में से किसी भी काम कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम जिस पे काम कर रहे हैं वो कंस्ट्रेंट लेआउट होगा। कंस्ट्रेंट लेआउट का मतलब ये होता है कि वो ऑटोमेटिकली उसको एडजस्ट करवा सके। कैसे करवा सकते हैं, मिसाल मिसाल के तौर पे अभी हमने अगर एक काम कहा कि बिल्कुल पहला पहला लेक्चर है, तो हमने कहा कि अगर हमने दो यूजर से इनपुट लेकर डायरेक्टली क्या करवाएं, उसकी वैल्यूज को ऐड करवा दें, तो वो कैसे होगा। यूजर से इनपुट लेना सिखा रहा हूँ और किस तरीके से वैल्यूज को ऐड करवाएंगे वो। तो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करा, यहाँ से आपने प्लेन टेक्स्ट या कोई भी टेक्स्ट ले लिया। मैं अभी डायरेक्टली एक्स एम एल से नहीं लिखवा रहा, मैं डायरेक्ट उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके बता रहा हूँ। तो आपने ऐसे ड्रैग करा, इसको लाकर यहाँ पे छोड़ दिया, थोड़ा सा नीचे ले आए और इसको ऐसे करके लेआउट को एडजस्ट करवा लें। ऐसे करके आपने यहाँ से इसको एडजस्ट करवाया, इस तरीके से यहाँ से इसको एडजस्ट करवाया और नीचे से भी। इससे फायदा क्या होगा कि ये, हाँ बिल्कुल ये बाइंड हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से बिल्कुल बिल्कुल। अब उसके बाद एक दफ़ा और ले लें टेक्स्ट, यहाँ पे इसको दोबारा ड्रैग करें। मैंने कहा कि दूसरा नंबर होगा, इसको भी बिल्कुल सेम तरीके से आप एडजस्ट करवाइए, ठीक है, ऐसे करवा दिया मैंने। अब अभी फिलहाल मैंने इसको ऐसे ही छोड़ा हुआ है, ठीक है, मैंने इस पर कोई काम अलग से नहीं किया, बस मैंने ये किया और यहाँ पर आके मैंने एक बटन लगा दिया। तो बटन मुझे यहाँ से मिलेगा, बटन को मैंने ऐसे ड्रैग करा और बटन को लाके मैंने सेंटर में ऐसे रख दिया, ठीक है। इसको भी ठीक है, यहाँ से आपने इसको भी अट्रैक्ट ऐसे एडजस्ट करवा लिया सारी चीज़ों को, ठीक है। अब इनके नाम वगैरह चेंज करने, अब वो कैसे चेंज करेंगे तो उसके लिए आ जाएं इसके बैकएंड पे। यहाँ पे देखें ये ऑटोमेटिकली आपको पूरा पूरा कोड लिखा लिखाया मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आए, मैंने कहा ये इसको कर दें फर्स्ट नंबर, इसको आप करवा लें यहाँ पर सेकंड, और इसको मैंने करवा दिया ऐड, ठीक है। तो ये फ्रंट एंड पे आपका यहाँ पर सेट हो चुका है, ठीक है। तो ये आपके पास एक ऑप्शन आ गया, आपका लेआउट डिजाइन हो गया। अब उसके बाद अगर आप चाह रहे हैं कोई ऊपर टाइटल वगैरह देना है तो आप ऊपर टाइटल वगैरह भी दे सकते हैं अपने हिसाब से, तो वो जो आपको बेहतर लगे वो यहाँ पर ऊपर आप लिखवा सकते हैं, ठीक है। अभी जो काम था ये फ्रंट एंड का था, अब चलना है बैक एंड के ऊपर। अब हमने क्या करा, बैक एंड की तरफ चलना है, तो आप यहाँ पर आ जाएं। अब पहला काम क्या होगा आपका, आपने यहाँ पे लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करना पड़ेगा। लाइब्रेरीज से मतलब हर वो विजेट जो आपने पीछे इस्तेमाल करा है, विजेट से मतलब ये ये बटन, टेक्स्ट बॉक्स, ये जो भी चीज़ें हैं, ये सारे के सारे जितनी भी चीज़ें आप यूज़ करेंगे उसका आपने यहाँ पर उसको इंपोर्ट करवाना पड़ेगा। वो कैसे इंपोर्ट होता है, बहुत सिंपल तरीका है। देखिए यहाँ पर पहले काम आपने क्या करना है, व्यू को ऐड करवाना है ताकि वो डिस्प्ले करवा सके। तो इंपोर्ट ऐसे आपने लिखा इंपोर्ट, और साथ में आप क्या करवा देंगे, एंड्रॉइड।
बहुत ठीक हो गया जी।
अब यहाँ से आपने क्या करा, ऑपरेटिंग सिस्टम, यहाँ पे आपने क्या करा, एंड्रॉइड डॉट ओ एस। अब जो आप सॉरी बल्कि आप डायरेक्टली यहाँ पे व्यू कॉल करवा लें, एंड्रॉइड डॉट व्यू डॉट, यहाँ से आपने व्यू को ऐड करवा लेना, पहला काम ये, ठीक है। सेकंड थिंग आप क्या करवाएंगे, अब वो सारे के सारे जो आपने पीछे इस्तेमाल करें वो सारे आप यहाँ पे, तो मैंने कहा एंड्रॉइड एंड्रॉइड डॉट, अब विजिट डॉट, यहाँ से आपने क्या कहा, मैंने कहा मेरे अभी देखो यहाँ पे सारे विजिट्स आ गए थे। तो अब मैंने पहले क्या ऐड करवाया है मुझे वो बताना पड़ेगा। तो मैंने कहा मिसाल के तौर पे बटन है, अच्छा ये ये ना केस सेंसिटिव होता है तो आपने ख्याल रखना है। अच्छा आगे पीछे आप कर सकते हो, इसको कॉपी करें, यहाँ पर पेस्ट करें और पेस्ट करें। यहाँ पे आपने कहा क्या है आपके पास, एडिट टेक्स्ट आ रहा है क्योंकि वो टाइप किया गया था, तो देखिए यहाँ पे एडिट टेक्स्ट ऐसे आ जाएगा, ठीक है। और एक चीज़, अब हमने एक और चीज़ करवानी है। आपने देखा होगा कि जब आप किसी चीज़ पे क्लिक करते हैं तो एक अलर्ट जनरेट होता है मोबाइल के अंदर, उस जैसे हम जावास्क्रिप्ट में भी करते हुए आते थे, तो वो वाला अलर्ट जो है वो यहाँ पे क्या कहलाता है, टोस्ट कहलाता है, T O A S T. तो आप यहाँ पे कैसे करेंगे इसको, बिल्कुल ठीक है।
बहुत लंबी है।
तो आप यहाँ पे आके ऐसे टोस्ट सेट करवा दें, सही है। तो ये आपकी सारी लाइब्रेरी जब क्या हो गई है, इंपोर्ट हो चुकी है, ठीक है। अब ये जो है ये वही जावा वाला है जहाँ पे वो मेन फंक्शन होता था, तो ये वही मेन फंक्शन है। और एक्सटेंड का कीवर्ड क्या काम करवा रहा है, इनहेरिटेंस परफॉर्म करवा रहा है। तो आपने अब क्या करना है, आप समझ लो यहाँ पर देखो अब क्या किया गया, इस वाले मेथड को नीचे कर दें, ये ओवरराइड मेथड है, इसको छोड़ दें, ये मेन मेथड होता है। इसके बाद आप यहाँ पर आए और सबसे पहला काम याद रखिएगा, जितने भी यहाँ पर आपने चीजें ऐड करवाई हैं वहां पे उसको आपने यहाँ पर एज अ वेरिएबल लेकर आना है और ग्लोबली डिक्लेयर करवाना है। कैसे, प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर यूज करें और पहले आपने कहा एडिट टेक्स्ट है, क्योंकि हमने ऊपर एडिट टेक्स्ट यूज किया था, तो आ, और यहाँ पर आके इसका एक वेरिएबल का नाम दे दें एडिट टेक्स्ट, कुछ भी दे दें अपने हिसाब से। अच्छा, अब एक चीज देखें, यहाँ पे गौर करिएगा, इस जगह पे अगर हम इसके बैकएंड पे आए तो हमने इसकी आईडीज देखी, यहाँ पे इसकी आईडी होगी, ये आ रही एडिट टेक्स्ट नाम लिखा हुआ आ रहा है, इसी को कॉपी करें, उसके बाद एडिट टेक्स्ट टू आ रहा है, तो बस जो जो नाम वहां पर आ रहे हैं वही आप नाम यहाँ पे ऐड करवा रहे हैं। दो पीछे दो इस्तेमाल हो रहे थे, यहाँ पे दो वेरिएबल इस्तेमाल होंगे। कैसे, edit text one comma edit text two, ऐसे करके आपने दो मरतबा इसको ऐड करवा लिया, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा बटन भी है, तो प्राइवेट बटन, और यहाँ पर आप उस वाले बटन को ऐसे यूज कर लें, ठीक है। ये आपने यहाँ से इसको देखा कि यहाँ बटन आ रहा है, बिल्कुल सेम नाम है, बिल्कुल सेम नाम है, आप यहाँ पे आके इसको ऐसे बाइंड करवा लें, ठीक है। ये आपका जो था वो वाला फंक्शन इस्तेमाल हो गया। अब क्या करना है, आप नीचे आ जाएं, <clears throat> नहीं अभी रुक जाओ। अब क्या करना है आपने, अब नीचे आ जाएं, इसको बंद कर दें फिलहाल और नीचे आ जाएं। इस मेथड के बाद आ जाएं, देखें आसान तरीका है बिल्कुल। इस मेथड के फौरन बाद तो आपका ये वाला मेथड है जहां पे आपने इसको बाइंड करवाया, यहाँ पर आके एक अपना मेथड बना लें, तो पब्लिक वॉइड, और यहाँ पे ऐड, ये नाम होता है लिसनर के नाम से, ऐड लिसनर ऑन बटन ऐसे, और यहाँ पे कंस्ट्रक्टर्स लगाएं और इसकी बॉडी बना दें। ये वो इवेंट बनेगा, ये वो फंक्शन बनेगा जिस पे क्लिक हो तो फिर बकिया काम परफॉर्म होगा। पहला काम, आप यहाँ पर आए और एडिट टेक्स्ट वन को यूज करें is equals to, और अब याद रखें जैसे जावास्क्रिप्ट में होता था document dot get element by I D, इस तरीके से यहाँ पर आप फाइंड व्यू बाय आईडी करते हैं। कैसे करेंगे ये देखें, आप खुद आएगा, लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, पूरा पूरा खुद आ जाता है। फाइंड व्यू बाय आईडी, अंदर आप क्या कर रहे हैं, खाली अपनी आईडी को पास करवा दें। तो आईडी क्या है, वो कैसे आएगा देखें, आर डॉट आईडी डॉट, आपके पास यहाँ पे आईडी खुद से उठ के आएगी, एडिट टेक्स्ट वन, ये आ गया आपके पास आईडी। अगर ये आईडी होगी तभी चलेगा, वरना एरर दे देगा। कैसे, ये देखें यहाँ पर मैंने यहाँ पे थ्री दे दी, मुझे एरर दे देगा, सही है।
वन तो है ना, ठीक है, टू भी है हमारे पास मौजूद, दो है हमारे, ठीक है। अब उसके बाद उसके बाद आपने क्या करना है, अब आपने इसको कन्वर्ट करवाना है। अब जो है वो आपके पास एक चीज आपने पढ़ी थी कन्वर्ट क्लास टाइप कास्टिंग के नाम से, नई आईडी में जरूरत नहीं पड़ती मगर फिर भी एहतियातन करवाने का भी जरूरत पड़ेगी तो वो ऑटोमेटिकली खुद करवा देगा। उसके लिए मुश्किल कोई काम नहीं है। सिंपल क्या करें, यहाँ पे ब्रैकेट लगाएं और यहाँ पे लिख दें एडिट टेक्स्ट और ब्रैकेट को कर दें, सॉरी <coughs> जब आपने यहाँ पे कॉल करवाना है तो आप सिंपल क्या करवा लें, अब इस जगह पे आके ब्रैकेट लगाएं और यहाँ पर एडिट टेक्स्ट ब्रैकेट बंद करें और यहाँ पे लिख दें एडिट टेक्स्ट कैपिटल में, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका, इसकी टाइप कास्टिंग हो जाएगी, ठीक है। इस तरह इसको कॉपी करें, नीचे पेस्ट करें, यहाँ पे कर दें एडिट टेक्स्ट, तो आपके पास सेकंड वन है, इसको इसको कर दें टू, ठीक है। और ऊपर वाले को हमने बंद कुछ भी नहीं दिया हुआ ना, बस ठीक है, सही है, ठीक है। और यहाँ पे आप लाके इसको करवा दें टू, ठीक है। तो दोनों जगह पे आप, अब इसके बाद आपने बटन का भी करवाना है, तो बटन कैसे होगा, आप यहाँ पे आए और सिंपल इस जगह पे एक नाम दे दें बटन is equals to, आपने यहाँ पे बटन, अच्छा मैं एक काम करता हूँ, जो उसका नाम है उसका नाम बटन ही है ना, बस ठीक है सही है, इसका नाम मैं यहाँ पे कर देता हूँ बटन सम, ठीक है। और यहाँ पर ये सारे छोड़े चेंज नहीं करते वरना सब जगह चेंज करना पड़ेगा फिर, ठीक है। तो बस सिंपल यहाँ बटन लगा दें और यहाँ पर आके find view by I D, अंदर आके आप क्या लिखें R dot I D I D dot, और आपके पास क्या है यहाँ पर बटन है, तो आप सिंपल यहाँ पे लाके इसकी आईडी को कॉल करवा लें और यहाँ पर क्या करें ब्रैकेट लगाएं और यहाँ पे बटन को कॉल करवा लें, तो B U double T O N ऐसे करके आपने इसको बाइंड करवा करना है। यही फंक्शन के अंदर आपने फर्दर कंटिन्यू करना है काम। आप वो कैसे काम करेंगे वो जरा समझ लें। अब देखिए ये जो आपके पास चल रहा है, अब यहाँ आ जाए, इसके अंदर आए बटन, देखें यहाँ पर डॉट, अब यहाँ पर आपने क्या करना है, आप कोई भी नाम दे दें, मैंने यहाँ पे एक नाम दे दिया, बटन ही नाम था खाली वही छोड़ दिया, ठीक है। अब यहाँ पे आपने डॉट लगाया और ये देखिए एक फंक्शन का नाम लिखा हुआ आ रहा है ऊपर, set on click listener, enter करें इसके अंदर और यहाँ पर आके न्यू लिखें और फिर व्यू लिख दीजिए, खुद आएगा। आपने यहाँ पे व्यू लिखा, ठीक है, सॉरी कैपिटल में व्यू, और देखिए यहाँ पर बराबर में एक ऑप्शन क्या आ रहा है आपके पास, बराबर में एक और व्यू आ रहा है, आप इस पर क्लिक करें, सॉरी इसमें ऐसे आया नहीं, ये पूरा आपके पास मेथड बनकर आ जाएगा, ठीक है। ये आपके पास पूरा मेथड आ गया जहां पे ये ऑन क्लिक लिसनर आ जाएगा। ये लिसनर है और ये ऑन क्लिक, मतलब कि जब इस पे क्लिक हो तो ये क्या कर जाए, ये इवेंट जनरेट करवा दे, ठीक है। तो अब आपने सारा का सारा काम जो है ना वो इस वाले मेथड के अंदर करना है। अब कैसे करना है, अब बहुत आसान सा काम है। आप सिंपल आए, पहले एक वेरिएबल यहाँ पे कॉल करवाएं स्ट्रिंग, और यहाँ पे कोई भी एक नाम दे दे, मैंने एक नाम दे दिया value one is equal to. अब यूजर से इनपुट लेना है, कैसे, तो यूजर से इनपुट किस में आएगा, एडिट टेक्स्ट वन में आएगा पहले, तो यहाँ पे अब डाटा हासिल करना है तो गेट मेथड यूज करेंगे, तो डॉट गेट टेक्स्ट ऐसे, और यहाँ पे आपने इसको कन्वर्ट करवा दिया स्ट्रिंग में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या था, वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हुआ हुआ था। टर्मिनेटर लगाइए, इस तरह से इसको कॉपी करें, पेस्ट करें, और यहाँ पे आप क्या कर दें, इसको बैक पे लाकर इसको करवा दें वैल्यू टू। यहाँ पे क्या करवा दें, ठीक है, यहाँ से एडिट टेक्स्ट टू हो गया, बाकी रिमेनिंग आपके पास सेम चीजें दोबारा दोबारा आ रही। अब उसके बाद आपने डाटा यहाँ पर अब हासिल तो कर लिया, अब उसके बाद अब यूजर से इनपुट किस तरीके से अलग अलग करके आएगा, तो एक वेरिएबल बनाए integer a is equal to, अब यूजर से इनपुट कैसे आएगा, तो इंटीजर आपने लिखा डॉट, और यहाँ पे लिखे आप पार्स इंटीजर, ये डाटा इनपुट लेकर आएगा। कहाँ से लेकर आएगा, वैल्यू वन से। कॉपी करें, पेस्ट करें, टर्मिनेटर लगा दें। फिर दूसरा वाला कॉपी करें, पेस्ट करें, इसको लगाएं यहाँ पर बी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, वैल्यू टू, पेस्ट कर देंगे, दोनों से डाटा आ गया। अब करवाना क्या है, तो मैंने सिंपल यहाँ पे कहा कि integer sum is equal to, मैंने यहाँ पे करवा दिया ए प्लस बी, तो ये डाटा यहाँ पर होल्ड हो जाएगा। अब मैं प्रिंट कहाँ करवाऊंगा, तो मैं उसके लिए टोस्ट इस्तेमाल करूंगा, जिसके बारे में मैं कह रहा था अभी। तो अब टोस्ट के लिए भी कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, आप सिंपल यहाँ पे आके टोस्ट लिखें, ऐसे टैब दबा दें, खुद आ जाएगा। ठीक है, ये पूरा आपके पास आ गया, सब चीजें खुद लिखी लिखाई आ रही हैं आपके पास। ठीक है, अब मैंने कहा मुझे जो चीज चाहिए वो आप सिंपल यहाँ पे करवाएं, इस जगह पे स्ट्रिंग आपके पास, ये चले पहला पहला मर्तबा है तो मैं खुद लिखवा देता हूँ, पहली पहली मर्तबा है तो समझाने के लिए टोस्ट आपने लिखा टोस्ट, अब डॉट मेक टेक्स्ट, ये आ गया आपके पास टेक्स्ट। अब अंदर आप अपने एप्लीकेशन का नाम लिखें, तो गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसके फौरन बाद आप कॉमा लगाएंगे और स्ट्रिंग पास करवा देंगे। स्ट्रिंग आपने पास करवाया और यहाँ पे डॉट वैल्यू, और वैल्यू कहाँ से उठ के आ रही है, इस वाले सम के वेरिएबल से, तो ये आ गई सम का वेरिएबल पास हो गया। साथ में अब यहाँ पर आपने क्या करा, कॉमा लगाया और लेंथ बताइए इसको, तो टोस्ट डॉट आप यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको लेंथ लॉन्ग कर देंगे। ये आपने वैल्यू यहाँ पास करवा दी, जहां पे सारी की सारी वैल्यू आपके पास यहाँ पर होल्ड हो गई। और हाँ, अब वेट करो, पहले अभी खत्म नहीं हुआ ये। अब लेंथ आपने लगा दी, उसके बाद आप यहाँ पे क्या करेंगे, डॉट, और यहाँ पे आप थ्रो का कंस्ट्रक्टर लगा के पास करवा देंगे। अब यहाँ पे डाटा क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली उठ के आ जाएगा। अच्छा, आप चाहते हैं कि कॉन्केटिनेट होकर आए, मतलब मैं चाहता हूँ कि खाली वैल्यू लिखी हुई नहीं आए, पूरा नाम लिखा हुआ है। तो मैंने यहाँ पे क्या करा, इन्वर्टेड कॉमास लगाए और यहाँ लिखा the value of sum is, और यहाँ पे मैंने क्या करवा दिया, इसको कॉन्केटिनेट करवा दिया प्लस साइन लगा कर। ठीक है, सेव करा, सेव की जरूरत खैर नहीं है, बस आप प्लस साइन पे यहाँ पे प्ले करें इसको, थोड़ा सा टाइम लगाएगा बिल्ड होने में, उसके बाद आपको एमुलेटर खोल के दे देगा ये। यहाँ देखिए आपके पास ये वाला फोन अभी ऑन हो चुका है, अभी थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पर इंस्टॉल हो गई है, यहाँ पे कोई एप्लीकेशन ऑन हो गई। ठीक है, अब उसके बाद आप आ जाए, यहाँ पे आपने फर्स्ट नंबर इस जगह पे दिया, इसको मिटा दें फिलहाल।
यहाँ पे आपने कोई भी एक नंबर दे दिया, सेकंड नंबर आप नीचे आए, इसको मिटाया आपने, इसको ऐड कर। अच्छा एक चीज़ अभी पीछे हमने गलती कर दी कि ये वाले फंक्शन को कॉल नहीं करवाया, तो बस सिंपल जाके इस वाले फंक्शन को कॉपी करें और यहाँ लाके मेन मेथड के अंदर लाके इसको यहाँ पे पेस्ट कर दें टर्मिनेटर लगाकर, ठीक है। और इसको अब सेव करके दोबारा चला लें, इसको रोकें और प्ले कर दें। अब यहाँ पे ये दोबारा ऑन हो जाएगा, ठीक है। आपने इसको हटाया यहाँ से, अभी तो ये नंबर लिखा हुआ है ना, बाद में हम इसके अंदर प्लेस होल्डर लगा देंगे ताकि फिर ये मिटाना ना पड़े हमें दोबारा। नीचे आइए, आप इसको बटन पे क्लिक करें, इसको कर दें, गॉट it. दिया, यहाँ से मैंने ऐड पे क्लिक करा, यहाँ पे बस टोस्ट जनरेट होगा, ठीक है। तो ये मेरे पास टोटल सम भी आ गया। यहाँ से ये टोस्ट आया, टोस्ट का मतलब ये होता है कि कुछ देर के लिए आया फिर गायब हो जाए। दोबारा क्लिक करें, दोबारा टोटल करवा के दे देगा। तो ये क्या था, ये आपके पास टोस्ट के थ्रू आपने दो मेथड, एक मेथड के थ्रू डाटा को कॉल करवाया।